हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask board में। आज की इस वीडियो में हम लोग 12th board परीक्षा के लिए इतिहास के काफ़ी महत्वपूर्ण 30 वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे, जो आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकॉन आता है उसको दबा के ऑल पे कर लीजिए और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? ऑप्शन ए है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन बी है लाल बहादुर शास्त्री, ऑप्शन सी है राजेंद्र प्रसाद, ऑप्शन डी है भीमराव अंबेडकर। आपको बताना है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि भारत को कब गणतंत्र घोषित किया गया? ऑप्शन ए है 26 जनवरी 1950, ऑप्शन बी है 26 जनवरी 1930, ऑप्शन सी है 14 जनवरी 1950, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि भारत को गणतंत्र घोषित कब किया गया? तो भारत को गणतंत्र घोषित 26 जनवरी 1950 को किया गया। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि भारत में कितनी रियासतें थीं? ऑप्शन ए है पाँच सौ बासठ, ऑप्शन बी है पाँच सौ तिरसठ, ऑप्शन सी है पाँच सौ चौंसठ, ऑप्शन डी है पाँच सौ पैंसठ। आपको बताना है कि भारत में कितनी रियासतें थीं? तो भारत में पाँच सौ बासठ रियासतें थीं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी है जे बी कृपलानी, ऑप्शन डी है अब्दुल कलाम आज़ाद। आपको बताना है कि स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि इंडिका किसकी रचना है? ऑप्शन ए है चाणक्य की, ऑप्शन बी है मेगास्थनीज की, ऑप्शन सी है हर्षवर्धन की, ऑप्शन डी है कालिदास की। आपको बताना है कि इंडिका किसकी रचना है? तो इंडिका मेगास्थनीज की रचना है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है कि धम्म की शुरुआत किसने की थी? ऑप्शन ए है चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, ऑप्शन सी है अशोक, ऑप्शन डी है कनिष्क। आपको बताना है कि धम्म की शुरुआत किसने की थी? तो धम्म की शुरुआत अशोक ने की थी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर।
सात नंबर प्रश्न है कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? आपको बताना है कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन था। ऑप्शन ए है चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन बी है बिंदुसार, ऑप्शन सी है अशोक, ऑप्शन डी है कुणाल। आपको बताना है कि मौर्य वंश के संस्थापक कौन था। तो मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि मौर्य वंश की राजधानी कहाँ थी? ऑप्शन ए है विदिशा, ऑप्शन बी है दिल्ली, ऑप्शन सी है पाटलिपुत्र, ऑप्शन डी है राजगीर। आपको बताना है कि मौर्य वंश की राजधानी कहाँ थी। तो मौर्य वंश की राजधानी पाटलिपुत्रा थी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और पाटलिपुत्र किस राज्य में पड़ता है? तो ये बिहार राज्य में पड़ता है। तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि अशोक का व्यक्तिगत धर्म क्या था? ऑप्शन ए है बौद्ध धर्म, ऑप्शन बी है जैन धर्म, ऑप्शन सी है शैव धर्म, ऑप्शन डी है वैष्णव धर्म। आपको बताना है कि अशोक का व्यक्तिगत धर्म क्या था। तो अशोक का व्यक्तिगत धर्म बौद्ध धर्म था। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि अशोक ने महेंद्र और संघमित्रा को बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किस देश में भेजा? ऑप्शन ए है जापान में, ऑप्शन बी है मिस्र में, ऑप्शन सी है वर्मा में, ऑप्शन डी है श्रीलंका में। आपको बताना है कि अशोक ने महेंद्र और संघमित्रा को बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किस देश में भेजा? तो ये श्रीलंका में भेजा। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि आर्यभट्ट कहाँ का वासी था? ऑप्शन ए है मालवा का, ऑप्शन बी है कश्मीर का, ऑप्शन सी है तक्षशिला का, ऑप्शन डी है पटना का। आपको बताना है कि आर्यभट्ट कहाँ का वासी था। तो आर्यभट्ट पटना का वासी था। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था? ऑप्शन ए है बाबर, ऑप्शन बी है अकबर, ऑप्शन सी है शेरशाह सूरी, ऑप्शन डी है बलबन। आपको बताना है कि भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था। तो भारत का प्रथम मुगल शासक बाबर था। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है किस मुगल शासक ने दास प्रथा समाप्त किया? ऑप्शन ए है बाबर, ऑप्शन बी है अकबर, ऑप्शन सी है शाहजहां, ऑप्शन डी है औरंगजेब। आपको बताना है कि किस मुगल शासक ने दास प्रथा समाप्त किया। तो किस मुगल शासक ने दास प्रथा समाप्त किया? तो अकबर ने किया। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर।
चौदह नंबर प्रश्न है कि पांच पांडवों में सबसे बड़ा कौन था? ऑप्शन ए है अर्जुन, ऑप्शन बी है भीम, ऑप्शन सी है युधिष्ठिर, ऑप्शन डी है नकुल। आपको बताना है कि पांचों पांडवों में सबसे बड़ा कौन था? तो पांचों पांडवों में सबसे बड़ा युधिष्ठिर था, तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि महाभारत की रचना किस भाषा में हुई? ऑप्शन ए है संस्कृत भाषा, ऑप्शन बी है पाली भाषा, ऑप्शन सी है प्राकृत भाषा, ऑप्शन डी है हिंदी भाषा। आपको बताना है कि महाभारत की रचना किस भाषा में हुई? तो महाभारत की रचना संस्कृत भाषा में हुई, तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि मनुस्मृति की रचयिता थे। ऑप्शन ए है वेद व्यास, ऑप्शन बी है वाल्मीकि, ऑप्शन सी है मनु, ऑप्शन डी है याज्ञवल्क्य। आपको बताना है कि मनुस्मृति के रचयिता थे, तो मनुस्मृति के रचयिता मनु थे, तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि दुर्योधन की माँ कौन थी? आपको बताना है कि दुर्योधन की माँ कौन थी। ऑप्शन ए है गंधारी, ऑप्शन बी है कुंती, ऑप्शन सी है माद्री, ऑप्शन डी है सत्यवती। आपको बताना है कि दुर्योधन की माँ कौन थी, तो दुर्योधन की माँ गंधारी थी, तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है अमृतसर, ऑप्शन बी है चंडीगढ़, ऑप्शन सी है तलवंडी, ऑप्शन डी है लाहौर। आपको बताना है कि गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था, तो गुरु नानक का जन्म तलवंडी में हुआ था, तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है दीन इलाही धर्म शुरू किया, यानी दीन इलाही धर्म किसने शुरू किया? ऑप्शन ए है बाबर, ऑप्शन बी है हुमायूं, ऑप्शन सी है अकबर, ऑप्शन डी है औरंगजेब। आपको बताना है कि दीन इलाही धर्म किसने शुरू किया, तो दीन इलाही धर्म अकबर ने शुरू किया, तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कबीर अरबी भाषा का शब्द है, इसका अर्थ क्या होता है? आपको बताना है कि कबीर अरबी भाषा का शब्द है और इसका अर्थ क्या होता है। ऑप्शन ए है संत, ऑप्शन बी है सिद्ध पुरुष, ऑप्शन सी है महान, ऑप्शन डी है मसीहा। आपको बताना है कि कबीर अरबी भाषा का शब्द है और इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है महान, तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर।
इक्कीस नंबर प्रश्न है, किस सिख गुरु का जन्म पटना में हुआ था? ऑप्शन ए है गुरु अर्जुन, ऑप्शन बी है गुरु तेग बहादुर, ऑप्शन सी है गुरु गोविंद सिंह, ऑप्शन डी है गुरु अमरदास। आपको बताना है कि किस गुरु का जन्म पटना में हुआ था। तो किस गुरु का जन्म पटना में हुआ था? तो गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म पटना में हुआ था। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है, खानकाह क्या है? ऑप्शन ए है सूफी संतों का घर, ऑप्शन बी है मुसलमानों का प्राथमिक विद्यालय, ऑप्शन सी है वैष्णो का केंद्र, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि खानकाह क्या होता है। तो खानकाह सूफी संतों का घर होता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि विष्णु को अपना पति कौन मानती थी? ऑप्शन ए है मीरा, ऑप्शन बी है सीता, ऑप्शन सी है कराईकल, ऑप्शन डी है इनमें से सभी। आपको बताना है कि विष्णु को अपना पति कौन मानती थी। तो विष्णु को अपना पति मीरा मानती थी। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि निजामुद्दीन औलिया का दरगाह कहाँ है? आपको बताना है कि निजामुद्दीन औलिया का दरगाह कहाँ है। ऑप्शन ए है दिल्ली में, ऑप्शन बी है अजमेर में, ऑप्शन सी है पंजाब में, ऑप्शन डी है बंगाल में। आपको बताना है कि निजामुद्दीन औलिया का दरगाह कहाँ है। तो निजामुद्दीन औलिया का दरगाह दिल्ली में स्थित है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है, लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन ए है सिंधु नदी, ऑप्शन बी है ब्यास नदी, ऑप्शन सी है भोगवा नदी, ऑप्शन डी है रावी नदी। आपको बताना है कि लोथल किस नदी के किनारे स्थित है। तो लोथल भोगवा नदी के किनारे स्थित है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है, हड़प्पा संस्कृति आधारित थी। ऑप्शन ए है व्यापार पर, ऑप्शन बी है कृषि पर, ऑप्शन डी है पशुपालन पर, ऑप्शन डी है शिकार पे। आपको बताना है कि हड़प्पा संस्कृति किस पे आधारित थी। तो हड़प्पा संस्कृति व्यापार पे आधारित थी। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नगर कौन था? ऑप्शन ए है हड़प्पा, ऑप्शन बी है मोहनजोदाड़ो, ऑप्शन सी है कालीबंगा, ऑप्शन डी है लोथल। आपको बताना है कि सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नगर कौन था। तो सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नगर था लोथल। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर।
अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था? आपको बताना है कि सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था। ऑप्शन ए है आयताकार, ऑप्शन बी है वर्गाकार, ऑप्शन सी है वृत्ताकार, ऑप्शन डी है त्रिभुजाकार। आपको बताना है कि सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था। तो सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल त्रिभुजाकार था। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, किसने कहा था? ऑप्शन ए है तेज बहादुर, ऑप्शन बी है सुभाष चंद्र बोस, ऑप्शन सी है मोतीलाल नेहरू, ऑप्शन डी है भगत सिंह। आपको बताना है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह नारा किसने दिया था? तो यह सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं लास्ट प्रश्न यानी तीस नंबर प्रश्न। तीस नंबर प्रश्न है, तीस नंबर प्रश्न है आपका कि वेल्थ ऑफ नेशन की पुस्तक किसने लिखी थी, यानी वेल्थ ऑफ नेशन के रचयिता कौन थे? तो वेल्थ ऑफ नेशन के रचयिता एडम स्मिथ थे। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हम आपको ट्वेल्थ बोर्ड परीक्षा के लिए तीस इतिहास के काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न बता चुके हैं। तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।